पुरानी देवार पर लामबी या पुट्टी लगाकर दीवार को पहले समतल करें. उस पर प्राइमर के दो कोट लगावें. प्राइमर सुखने के बाद सैंट पेपर की मदद से दीवार को हलकी से साफ करें. बाद में उस पर टेक्स्चर की डिजाइन निकालने के लिए दो क कारिगर काम करें एक कारिगर पेंट लगाएगा और दूसरा कारिगर दिजाइन बनाएगा डिजाइन पेटल्स पेटल्स डिजाइन बनाने के लिए आरका टेक्चर पेस्ट और आरका मेटालिक पेंट का इस्तमाल करें आरका टेक्च्चर पेस्ट के एक किलो में 15 से 20 फूर्ट तक दीवार पर डिजाइन बनाई चा सकती है आरका टेक्च्चर पेस्ट के एक किलो में 100 ग्राम पीने का पानी मिलाकर 10 मिनिट तक रखें फिर उसका इस्तमाल करें आरका टेक्च्चर पेस्ट को दीवार पर 5 से 6 फिट की सता पर अरहत भ्रस की मदद से तिर्चा लगावे जिस ब्रस से आप आरका टेक्च्चर पेस्ट लगाएंगे उसी ब्रस से ही आप डिजाइन निकालें और उसी ब्रस को नीचे की तरफ हलके से प्रेस करते रहें जरा ध्यान से देखिए किस तरह ब्रस को तैयार किया जाता है पहले ब्रस की साहिता से इस तरह से टेक्च्चर उठाएं और दूसरे ब्रस पर आरका मेटालिक हलका सा लगाएं और उससे निकाले गए टेक्च्चर पर गीले गीले में इस तरह से प्रेस करें कि ब्रस को हम अपनी तरह खीच कर उठा सकें जरा ध्यान से देखिए किस तरह ब्रस को तैयार किया जाता है जरा जाता है जब आप आरका गोल्डन वर ट्विंकल उडाते हो तब आपके सहायक कारिगर दिवार पर 5-6 फूट क्रोस में आरका टेक्श्चर पेस्ट लगाता रहे ताकि आप भी आसानी के साथ काम कर सके इसी तरह आप अपने सहायक कारिगर के साथ मिलकर काउस की डिजाइन बड़ी आसानी से दिवार पर पूरी तरह बना सकते हैं और गिले गिले पर आरका ट्विंकल भी उडाए बना सकते हैं देखिए आपकी दिवार कितनी सुन्दर लगती है लगती है न सुन्दर